हेलो गाइस, मेरा नाम anup है और आप मेरा चैनल देख रहे हैं Anup guptaa. गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार अपने ब्लॉग को अपने Pinterest अकाउंट के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। गाइस, ब्लॉग को Pinterest के साथ कनेक्ट करने से पहले मैं आपको समझाऊंगा कि ऐसा करना क्यों जरूरी है। गाइस, जब आप अपने ब्लॉग को Pinterest अकाउंट के अंदर कनेक्ट करते हैं या क्लेम करते हैं तो Pinterest का आपके इस अकाउंट के ऊपर ट्रस्ट बढ़ जाता है। Pinterest को लगता है कि हाँ, यह जो आपका अकाउंट है किसी ना किसी वेबसाइट के साथ कनेक्टेड है, जिससे क्या होगा कि आपकी अथॉरिटी बढ़ जाएगी और Pinterest का आपके अकाउंट के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा ट्रस्ट आएगा। इसके रिजल्ट स्वरूप आपके बहुत सारे इंप्रेशंस आएंगे। ये इंप्रेशंस बनाने का एक बहुत अच्छा तरीका है और आपके क्लिक थ्रू रेट भी बढ़ जाएंगे। क्लिक थ्रू रेट का मतलब क्या है कि जो आपके इंप्रेशंस आ रहे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्शन मतलब आपके ब्लॉग की तरफ ट्रैफिक में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो गाइस, आप अपना ब्लॉग को आ, क्लेम करके अपने जो वेबसाइट है उसके ऊपर ट्रैफिक को भी ला सकते हैं। गाइस, अब मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा कि आप किस प्रकार अपने ब्लॉग को Pinterest के अंदर क्लेम कर सकते हैं। तो गाइस, अपने ब्लॉग को क्लेम करने के लिए पहले आप यहाँ पर जो पेंसिल का बटन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक करें। देखिए गाइस, जैसे आप पेंसिल के बटन के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके पास एडिट एचटीएमएल का ऑप्शन खुल जाएगा। यहाँ पर नंबर थ्री पे लिखा होगा क्लेम। जैसे आप क्लेम के ऊपर क्लिक करते हैं तो Pinterest आपको चार तरीके से क्लेम करवाता है। पहला कि अपनी कोई भी वेबसाइट मतलब ब्लॉग वेबसाइट या कोई अदर वेबसाइट है उसे क्लेम कर लें, या अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को क्लेम कर लें, या अपने ईटीसी कोई अकाउंट है उसको क्लेम कर लें, या अपने यूट्यूब चैनल को क्लेम कर लें। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर अपने ब्लॉग को क्लेम करेंगे। तो मैंने क्लेम के ऊपर क्लिक कर दिया है। ठीक है गाइस, जैसे आप क्लेम के ऊपर क्लिक करते हैं तो यह आपको तीन ऑप्शन देता है कि आप किन तीन तरीकों से अपने ब्लॉग को Pinterest के ऊपर वेरीफाई करवा सकते हैं। तो पहला आता है add, add HTML tag. Add HTML tag का मतलब है कि आप क्या करें, जो यहाँ पर कोड दिया गया है इसको यहाँ से कॉपी करें और paste this tag into the head. जो आपका, जो आपका मेन वेबसाइट के अंदर एचटीएमएल कोड्स होते हैं उसमें जो हेड का सेक्शन होता है उसमें उसके नीचे आप इस वाले कोड को पेस्ट कर दें। तो इस तरीके से आप अपनी वेबसाइट को वहां पर वेरीफाई कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है, अपलोड, अपलोड एचटीएमएल फाइल। तो यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप यहाँ से एचटीएमएल फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपकी वर्डप्रेस की वेबसाइट है तो वहां पर आप क्या कर सकते हैं, रूट डिक्शनरी के अंदर इस वाले कोड को अपलोड कर सकते हैं। और नंबर तीन तरीका आता है ऐड टीएक्सटी रिकॉर्ड। इसका मतलब क्या है, आप यहाँ से इस कोड को कॉपी कर ले और जो आपके डोमेन है जहां पर आपने अपना डोमेन होस्ट कर रखा है वहां पर जाकर इस कोड को पेस्ट कर दें। तो हम यहाँ पर पहले वाला मेथड कि जो हेड के नीचे हमें कोड को पेस्ट करना है इस वाले को यूज करेंगे। तो हम क्या करेंगे, क्लिक टू कॉपी। ठीक है, क्लिक टू कॉपी क्लिक करने के बाद हम जाएंगे अपने blogger के मेन अकाउंट के अंदर। यहाँ पर हम किसके ऊपर क्लिक करेंगे, थीम के ऊपर। थीम में क्लिक करने के बाद हमें क्लिक करना है कस्टमाइज के पास। ठीक है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो हमें जाना है एडिट एचटीएमएल के ऊपर। ठीक है गाइस, एडिट एचटीएमएल के ऊपर जाने के बाद आपको क्या करना है, हेड का जो सेक्शन है यहाँ पर क्या प्रेस करना है, एंटर। एंटर प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर इस कोड को पेस्ट कर देना है, ठीक है। जैसे आप इस कोड को पेस्ट कर देंगे उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सेव पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप सेव पे क्लिक कर देंगे तो क्या हो जाएगा, आपका ये वाला कोड आपकी जो थीम है उसके अंदर पेस्ट हो चुका है। अब आपको वापस जाना है Pinterest के ऊपर, ठीक है। Pinterest पर जाने के बाद आपको क्लिक करना है कंटिन्यू के ऊपर, ठीक है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अपनी मेन वेबसाइट है जो आपकी, उसका यहाँ पर क्या कर देना, आपको मेन यूआरएल को यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद आपको वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। गाइस मैं ऑलरेडी इसके अंदर अपनी वेबसाइट को वेरीफाई कर चुका हूं, तो यहाँ पर लिखा रहा है सॉरी डब्ल्यू, ये वाली जो मेरी वेबसाइट है ऑलरेडी क्लेम हो चुकी है। तो गाइस आप इस प्रकार क्या कर सकते हैं, Pinterest के ऊपर अपने ब्लॉग या वेबसाइट को क्लेम कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी या इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज चैनल को शेयर व सब्सक्राइब करें व इसको लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।